हेलो दोस्तों, Steno Help PP में आप सभी का स्वागत है। Parliamentary reporter की सीरीज में आज आपके लिए 160 वर्ड पर मिनट का डिक्टेशन। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को दबाना मत भूलिए। 160 शब्द प्रति मिनट की गति से डिक्टेशन स्टार्ट होगा ठीक तीन सेकंड के बाद। रेडी स्टार्ट। महोदय, हमारे संसार का सबसे महत्वपूर्ण द्रव पानी वर्षा, झरनों, तालाबों, नदियों, कुओं आदि से मिलता है। शायद यह बात सच है कि आज के युग में पानी की आवश्यकता उतनी ही है जितनी आवश्यकता पाषाण युग में रही होगी। यद्यपि पृथ्वी पर इसकी पूर्ति सदा होती रहती है, फिर भी कुछ स्थान ऐसे होते हैं जहां पानी की कमी रहती है। आज बढ़ती जनसंख्या और उसके साथ साथ औद्योगिक प्रगति के युग में पानी की मांग बढ़ती जा रही है। लगता है घरों और कल कारखानों में पानी पर राशन करना पड़ेगा। इसे रोकने के लिए कोई ऐसा तरीका निकालना होगा जिससे समुद्र से पर्याप्त शुद्ध जल मिल सके। इसलिए अब यह बहुत आवश्यक है कि जल का संरक्षण किया जाए। देश में इसी जल संरक्षण के निरंतर प्रयत्न चल रहे हैं। नई दिल्ली में अप्रैल उन्नीस सौ अठानबे में राष्ट्रीय जल संसाधन समारोह आयोजित किया गया। फिर संपूर्ण देश के एक हजार स्थानों में इस प्रकार के समारोह आयोजित किए गए। पर्यावरण में जल के महत्व को देखते हुए इस बार का मुख्य विषय जल तथा पर्यावरण रखा गया है। सरकार ने यह माना है कि जल संसाधन सबसे महत्वपूर्ण राष्ट्रीय संपदा है तथा यही यहाँ यही राष्ट्रीय आर्थिक संपदा तथा स्थायित्व की कुंजी है। पानी हर समय एक सा नहीं मिलता, इसलिए इसके नियोजन, विकास, संरक्षण तथा उपयोग की सबसे ज़्यादा आवश्यकता है। कृषि में पीने के लिए उद्योगों आदि की पानी की आवश्यकता दिन प्रतिदिन बढ़ती जा रही है। स्वतंत्रता के बाद पंचवर्षीय योजनाओं में जल की व्यवस्था करने के प्रयास किए गए हैं, लेकिन जल के उपयोगों, फार्म प्रबंध, जल संरक्षण, जल की किस्म तथा प्रयुक्त जल के निपटान की ओर पर्याप्त ध्यान नहीं दिया गया। मालूम होता है कि जल समस्याओं के प्रति जागरूकता का अभाव है। जल संसाधन मंत्रालय का कहना है कि हर वर्ष लोगों में यही जागरूकता लाने के प्रयत्न किए जाते हैं। सार्वजनिक समारोह के अलावा केंद्रीय जल आयोग के नई दिल्ली स्थित मुख्यालय में एक समारोह आयोजित किया जाता है। इस आयोग की स्थापना एक अप्रैल 1945 में की गई थी। नई दिल्ली समारोह में जल संसाधन मंत्री ने जल संसाधन विकास तथा पर्यावरण प्रबंध की आवश्यकता पर बल दिया। इसमें सफलता प्राप्त करने के लिए इसे वन रोपण, मानव आवास, उद्योगों आदि में समन्वय स्थापित करना होगा।
महोदय, पिछले 40 से 45 वर्ष तक देश में असाधारण जल संसाधन विकास का समय रहा। विकास तथा आर्थिक प्रगति के लिए पनबिजली उपलब्ध कराई गई। वर्ष उन्नीस सौ पचास इक्यावन में सिंचाई क्षमता केवल दो करोड़ तीस लाख हेक्टेयर थी, जो तिगुनी होकर साढ़े सात करोड़ हेक्टेयर हो गई। खाद्य उत्पादन पाँच करोड़ टन से अठारह करोड़ टन हो गया। जल संसाधनों के विकास तथा आयोजनों के लिए उन्नीस सौ सतासी में राष्ट्रीय जल नीति निर्धारित की गई। इसमें पीने के पानी को सर्वोच्च प्राथमिकता दी गई, लेकिन सबसे कठिन काम सूखा और बाढ़ के समय जल प्रबंध है। केंद्रीय जल आयोग ने बाढ़ चेतावनी के लिए देश में एक नेटवर्क स्थापित किया है, जिससे जान माल की सुरक्षा हो सके। जल संसाधन मंत्री ने ऊर्जा की आवश्यकता पर भी बल दिया है। यह ऊर्जा पर्यावरण संरक्षण रखते हुए मिलनी चाहिए और इसके लिए हमेशा उपयोग में आने वाली ऊर्जा है, जिसे हम ऊर्जा के वैकल्पिक स्रोत कहते हैं। घरेलू तथा औद्योगिक कार्यों में जितनी ऊर्जा लगती है, उसका आधा भाग ईंधन की लकड़ी से आता है। इसके कारण वन काटे जा रहे हैं। इससे ऊपर की मिट्टी व भूमि का क्षरण हो रहा है। उन्होंने जल की किस्म को बहुत महत्वपूर्ण बताया और जल संरक्षण को अत्यधिक उपयोगी और अनिवार्य बताया। विशेषतः आज के औद्योगिक युग में झीलों तथा नदियों का जल साफ रहना चाहिए। केंद्रीय जल आयोग ने निरीक्षण कार्य अपने हाथों में लिया है और सारे देश में इसके 270 केंद्र स्थापित किए हैं। इनकी प्राप्त सूचनाएँ केंद्रीय प्रदूषण नियंत्रण मंडल, पर्यावरण तथा वन मंत्रालय और स्थानीय निकायों के लिए बहुत उपयोगी सिद्ध हो रही है। इस समय सबसे अधिक आवश्यकता कचरा निपटाने के उद्देश्य से सस्ती तकनीकों पर अनुसंधान और विकास की है। यदि हम सारे कचरे के पुनः चक्र में सफल हो जाते हैं तो नदियों में कचरा बहने से रोका जा सकता है। पिछले कुछ दशकों में देश में एक और महत्वपूर्ण कार्य जल संबंधित पर्यावरण कानून बनाने का प्रयास हुआ है। उन्नीस सौ छियासी का पर्यावरण कानून जल, भूमि, वायुमंडल आदि के सभी पर्यावरण पहलुओं पर लागू होता है। इन कानून के जो कमियाँ हैं उन्हें दूर किया जा रहा है, जिससे राज्य को उसके लागू करने के लिए और अधिकार मिल सके। उपाध्यक्ष महोदय, यहाँ मैं इस बात पर जोर देना चाहूँगा कि हमें वे क्षेत्र चुनने चाहिए जिनमें हम राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर सबसे ज़्यादा प्रभावी हो सकते हैं, पर यह चयन बहुत सावधानी से करना होगा। हम कुछ किस्मों की प्रौद्योगिकी का आयात कर सकते हैं ताकि उन्हें और विकसित कर सकें, पर हम बार बार आयात नहीं कर सकते। यह बात महत्वपूर्ण है। औद्योगिक विकास और विदेशी व्यापार में बाधा पहुँचाने वाली बहुत सी बातों को हमने हटा दिया है। इस कारण से अब भारतीय उद्योगों को देश विदेश से ज़्यादा प्रतिस्पर्धा का सामना करना पड़ रहा है। कुछ क्षेत्रों को छोड़ दें तो प्रौद्योगिकी के चुनाव जैसे विषयों पर निर्णय अब मुख्यतः उद्योगों द्वारा ही लिए जाते हैं। पुराने अनुभवों की वजह से इस बारे में चिंता होती है कि क्या उद्योग प्रौद्योगिकी का अधिक से अधिक आयात करेंगे। अगर हम आयातित प्रौद्योगिकी में लगातार और बड़े पैमाने पर घरेलू प्रौद्योगिकी को शामिल करना नहीं सीखते और अपनी घरेलू प्रतिभा और संसाधनों के आधार पर बड़े पैमाने पर अपनी ही प्रौद्योगिकी तैयार नहीं करते तो हम पीछे रह जाएँगे। अगर आप देश में ही नया कुछ नहीं करते, अगर आपके पास अपना कोई अनुसंधान और विकास कार्यक्रम नहीं है, अगर आपके पास अपनी प्रौद्योगिकी नहीं है, कोई आवश्यक नहीं कि प्रौद्योगिकी शत प्रतिशत आपकी अपनी हो, पर ऐसी हो जिसको आपने सुधारा हो और जिसका भारतीयकरण किया हो, तो आप प्रौद्योगिकी के क्षेत्र में पीछे छूट जाएँगे। आप केवल दूसरों की नकल करते रहेंगे, दूसरों से आयात करते रहेंगे और फिर भी पीछे रहेंगे। ऐसा ही होगा अगर हम अनुसंधान और विकास के आधार पर अपनी सीमाओं में अपने ही बल पर विस्तार नहीं करते। अगर पैसों की आवश्यकता है, संसाधनों की आवश्यकता है तो सबसे पहले इसी क्षेत्र को है। मैं इस प्रश्न को थोड़े दूसरे रूप में रखना चाहूँगा। उद्योगों के क्षेत्र में अधिकाधिक प्रौद्योगिकी करने से मुद्दे को हमें अंतर्राष्ट्रीय प्रतिस्पर्धा और विदेशी मुद्रा की कमी के संदर्भ में देखना होगा। व्यापार असंतुलन को दूर करना अपने आप में महत्वपूर्ण है, पर इसी को लक्ष्य बना लेना पर्याप्त नहीं है। भुगतान असंतुलन की हमारी समस्या तभी दूर होगी जब हम प्रौद्योगिकी का शुद्ध निर्यात करना शुरू कर देंगे और यह मैं भारतीय वैज्ञानिक समुदाय के सामने एक चुनौती के रूप में रख रहा हूँ। उपाध्यक्ष महोदय, एक राष्ट्र के रूप में क्या हम वर्तमान शताब्दी के प्रथम दशक तक प्रौद्योगिकी के शुद्ध निर्यातक बन जाने का लक्ष्य अपने लिए निर्धारित कर सकते हैं? हमें ऐसा करना ही होगा क्योंकि विकासशील देशों ने पहले से ही अपनी जिम्मेदारियाँ तय कर रखी हैं। हाल ही में हुई बैठक में भारत ने सौर ऊर्जा के क्षेत्र में विकास की जिम्मेदारी अपने ऊपर ले ली है। मैंने मन में इरादा किया था कि मैं दसवीं योजना में ऐसा करूँगा। इसे मैं भारतीय वैज्ञानिक समुदाय के सामने एक चुनौती के रूप में रखना चाहूँगा। मैं चाहूँगा कि एक कार्य योजना बनाई जाए। उद्योग और वैज्ञानिक संस्थाएँ मिलकर बहुत जल्दी प्रौद्योगिकी के विकास के लिए कुछ सार्थक कदम उठाएँ। ऐसा विशेष तौर पर उन दो क्षेत्रों में किया जाए जो हमने चुने हैं, सौर ऊर्जा और जीन बैंक। सच तो यह है कि वैज्ञानिक समुदाय के संपूर्ण सहयोग के बिना मैं कुछ नहीं कर पाऊँगा। मैं यह चुनौती आपके सामने रखता हूँ। भारी संख्या में उत्पादक रोजगार उपलब्ध कराने के संदर्भ में हमें इस बात का ध्यान रखना होगा कि अधिकांश लोग गाँवों में ही रहेंगे और खेती पर निर्भर करेंगे। नए और प्रौद्योगिकी अनुसंधान में इस बात के लिए कोशिश करनी होगी कि इन लोगों की आवश्यकता में सुधार किया जाए।
फसलों के उत्पादन में संबंधित अनुसंधान और विकास के निवेश के सिलसिले में अभी बहुत कुछ किया जाना है। दालें, तिलहन, धान और गन्ना स्पष्टतः ऐसे क्षेत्र हैं जिनमें और सघन शोध की आवश्यकता है। कृषि संबंधी शोध का दायरा केवल जमीन के प्रबंध तक ही सीमित न होकर उत्पाद के संरक्षण, पैकिंग और ढुलाई को भी अपने में सम्मिलित करें। आप जहाँ कहीं जाएं, हमारी भी अपने में सम्मिलित करें। असंत आप जहाँ जहाँ कहीं जाएं, हमारे फल उत्पादकों को असंतुष्ट पाएंगे। हम उनका कहना है कि उन्हें अपने उत्पाद की उचित कीमत नहीं मिलती। मौसम समाप्त होने तक सारा उत्पादन का समय भी समाप्त हो जाता है। उन्हें सबसे कम कीमतें मिलती हैं और वे गरीब बने रहते हैं, जबकि दूसरे ओर फल उत्पादन की लागत बढ़ती जा रही है। यह एक पेचीदा स्थिति है। हमने थोड़ा बहुत कुछ किया है, उस थोड़े कुछ के साथ जो कुछ करना था सो नहीं किया। हमारे देश का किसान यह लड़ाई लगातार लड़ रहा है और इससे हमें उसकी लगातार सहायता करनी है। यह एक बड़ी कठिनाई है कि आधुनिक प्रौद्योगिकी और प्रोसेसिंग तकनीकों का रुझान ग्रामीण इलाकों के उत्पाद की ओर है। स्टॉप। दोस्तों, ये था 160 शब्द प्रति मिनट की गति से डिक्टेशन। अगर आपने लिखा है तो ट्रांसक्रिप्ट करिएगा ज़रूर, पीडीएफ आपको आपके नंबर पे मिल जाएगी और हमारे ग्रुप से भी आप ले सकते हैं। Thank you so much.